नमस्ते टेस्टी खाना बनाना में मैं बंधना आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ आज मैं आप लोगों को पंजाब का फेमस डेश सरसोंदा साग मतलब सरसों के साग की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो की बहुत अच्छा होता है थोड़ा मेहनत लगता है बनाने में उसके प्रिपरेशन में और कुकिंग में भी थोड़ा मेहनत लगता है पर जिस डिश में मेहनत लगता है ताइम लेता है कुक होने में उस डिश की जो टेस्ट होता है वो लाजवाब होता है तो बस उसी की रिस्पी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हो, उमीद करती हूं आप लोगों को पसंद आए का, चलो हम इंग्रेडियन्स देख लेते हैं, इंग्रेडियन्स में में इनी चीजों की जरूरत पढ़ेगी, यहां पे मैंने सर्सो का पत्ता ले लिया है, यहां पे आप दे मैंने छोड़ रखा है, तो एक बंच पालक है यहां पे, इसी में एक बंच मैंने बथूआ लिया है, बाथू, बथू, आप जो भी बोलो, इस तरह का होता है, बथूआ, तो एक बंच यह भी लिया है मैंने, और सारी सबजियों को मैंने अच्छे से साफ करके और धो लिया मैंने इसको तो चाहे आप पहले जैसे comfortable हो ऐसे इसको वाश करो या तो आप बारीक एकदम काटके वाश कर सकते हैं या आप ऐसे साफ करके खड़ा ही इस तरह से वाश कर सकते हैं तो मैंने अल्रेडी वाश कर लिया है ज्यादा easy way है वाश करने के लिए और यहां पे मैंने एक मेडियम साइज का बारीक कटा हुआ टमाटल लिया है मेडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज है और यहां पे तीन टेबल स्पून मैंने लिया है यह मक्य का आठा फिर यहां पे मैंने यह त्री टेबल स्पून लिया है बारीक कटा हुआ गार्लिक लसन वन टीस्पू मैंने लिया है यहां पर हरी मिर्च और एक टेबल स्पून घी लिया है और यह तड़का लगाने के लिए छे कैली मैंने लसन का लिया है अलग से यह लास्ट में तड़का देने के लिए है एक लाल मिर्च है और नमक तेल हमें इतने चीजों की जरूरत पड़ेगी पहले हमें क्या करना है पहले हमें सारी सब्जियों को एकदम बारिक काट लेना है तो चलो हम चॉपिंग शुरू करते हैं यहां पे ना हमें चॉपिंग में एक चीज का बहुत जादा ध्यान देना होता है हमें जितना बारिक पॉसिबल हो सके उतना बारिक हमें इसको काटना है सारी सब करना पड़ता है तो अगर में बारी कटा रहेगा ना सब्जी तो घोटने में बहुत आसानी हो जाती है इसलिए हमें एक दम जितना बारी काप से पॉसिबल हो इतना बारी का चॉपिंग कर लें तो हमें इसी तरह से सारी सब्जियों को काट लेंगे और यहां पर बड़े से सब्जी को रख लिया है मैंने तपेली को साथ में सारी सब्जियां एक साथ ही काटके उसमें मैं डाल दूंगी और सब्जियों को धोने के लिए न आप एक्तम ध्यान से धोएंगे सब्जी को क्योंकि इसमें मिट्टी बहुत होती है तो मैं आपको बोलूंगी कम सकम 4-5-6 प्रेली है पानी से आप इसको अच्छे से सब्जी को धोएं नहीं तो पता चला कि हमने दोने में ध्यान नहीं दिया और सब्जी को कुक कर दिया, पूरा मेहनत बिकार चला गया, जब सब्जी दात के नीचे रेती आने लगेगी, मिट्टी आने लगेगी, तो सारा मजा किरकिरा हो जाएगा, उपर से मेहनत तो उधर की बात है, तो इसी तरह से हम सारा सब्जी काट करके डाल लेंगे, एक तप है, मैं इसमें हाफ ग्लास, हाफ ग्लास वाटर डाल रही हूँ, और इसी में मैं सारे पत्तियों को उठा कर डाल दोंगी, पानी इसलिए मैं ने डाला है यहाँ पे, बहुत थोड़ा सा ही पानी डाला है, वो इसलिए डाला है कि अभी शुरू में लगे ना हमारा ये हरी सबस्कूला, टले में, कूकर में और उपर से अभी थोड़ा, ये सारी हरी सबजी जो है, जो है, अला रही पानी चोड़ता है, तो उतना पानी इंफ होगा, तो सारी सब्यों को मैं इसमें डाल दूंगे, सारी सब्यों को मैंने डाल दिया, इसमें मैं one teaspoon full, लग्रा दाल कि और साथ कमें ही नमक डाल दोंगी नमग डालके हमें इसको अच्छे से मिक्स करके हमें अभी इसको मिक्स भी क्या कर?". आ तो इसको मिक्स करने की ज़्यादा जरूरत नहीं है। हमामें क्या करना है, इसका धकल लगा देना है, कूकर क और एक सीटी लगा के, वहामें इसका पूरा प्रेशर अपने आप निकल जाने देना है। फिर उसके बाद हम कुकर खोल के फिर आगे काम शुरू करेंगे कुकर में मैंने इसको इसलिए रखा है बॉइल होने के लिए बहुत जल्दी थोड़ा जल्दी हो जाएगा गल जाएगा साग हमारा यह चीज आप सिर्फ कड़ाई में भी कर सकते हैं थोड़ा सा उसमें और जाधा टाइम लगेगा तो इसलिए मैंने थोड़ा सा कुकर का हेल्प लिया है उसके बाद फिर हमें इसको कड़ाई में भी बनाना पड़ेगा पहले यह कुक हो जाए इसके बाद यहाँ पे हमारा कम्प्लेटली ठंडा कर लिया है कुकर को अब इसको हम खोल के चेक कर लेते हैं एक तम देख सकते हैं आप लोग के कितना हो गया है और इसमें बहुत कम ही पानी है अब इसी पानी में हमें क्या करना है पता है हमको इसे मैश करना और इस साइट पर आप देख सकते हैं पानी बॉइल हो रहा है तो हम इसी में पानी यूज करेंगे जब हमारा साग अभी काफी टाइम तक कूख होगा ये साग तो हमें बीच-बीच में शायद पानी की ज़रत पड़ेगी तो ठंडे पाने का इस्तिमाल हमें नहीं करना है हमें गरम पानी का ही इस्तिमाल करना है तो अभ जिससे दाल निकालते हैं स्पून से उससे भी आप इसको मत सकते हैं लेकिन मतनी मेरे पास है तो मैं मतनी कहीं इस्तिमाल कर रही हूँ यहां पर मेरा पानी बॉइल हो गया तो इसको बंद कर देती हूं और यह साथ में ही मुझे एकदम अच्छे से इसको मैश करना है मैंने ग करणिए है इस तरह से तोड़ के बाद अब थोड़ा में इसको कवर कर दोऊंगी और थोड़ा स्टीम के लिए निकलने के लिए मी कुल आ रखोंगी अपने ऐकुकर को को कुला ही पकाऊंगी मैं और आज को मैं थोड़ा हाई मीडियम पे रखा है अब दस मिनट के बाद इसको फिर से हम एक बाद मिक्स करेंगे दस मिनट हो गया है हमें फिर से चेक कर लेना है और फिर से हमें एक दम अच्छे से मिक्स करना है इसको मैंने एक मिनट तक अच्छे से घोटा है अब इसको फिर से हम हाफ कवर करके आज को मैंने हाई पे ही हाई पे कर दिया है अब हाफ बंद करके इसको दस मिनट के बाद फिर हम चेक करेंगे दस मिनट हो गया है हमें फिर से चेक कर लेना है इसके बीश बीश में आप पानी देखते रहेंगे कि साग में पानी अगर में कम हो जाए तो आप ये जो गरम करके पानी हमने साइड में रखा है उसको एड़ करते जाना है लेकिन बहुत जादा पानी नहीं एड़ करना है इतना एड़ करना है जितने में ये आराम से कुक हो जाए गी इदम मतलब पतला ना हो हमारा साग तो इसको हम फिर से घोट लेंगे अब हम क्या करेंगे 20 मिनिट हो गया इसको कुक करके अब हमारा जो ये आटा है ना ये मकई का आटा जो है इसको हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डाल के इसको हम मिक्स करेंगे एकदम इस तरह से त तो यह थोड़ा सा मेहनत का काम है, तो इसी तरह से हम थोड़ा थोड़ा डाल के इसको मत दे जाएंगे, मैंने अपना सारा आटा 3 टेबल स्पून जो था, वो मैंने मिक्स करके अच्छे से इसमें मिला दिया है, यहां पर आप देख सकते हैं, जब मकई का आटा इसमें हमने डाला ना, तो कितना थिकनेस आ गया सबजी में, इसका काम यह है, एकदम एक सार कर देता है सबजी, एकदम थोड़ा सा थिक बना देता है, अब इसको भी अच्छे से एकदम घोट लेंगे, अब इसको हम 5 मिनट के लिए फिर से हम कवर करके छोड़ेंगे, हाफ कवर करके, और मैंने मेडिय, अइदम मेडियम फ्लेम पे कर दिया है, क्योंकि अब पानी बहुत जादा इसमें अभी है, नहीं, तो अभी मैं नहीं डालूँगी, पर डालने के ज़रत नहीं है, हाफ कवर करके, अब पांच मिनट और मैं पकाऊंगी, लेकिन आप अपने सबजी में प टेबल स्पोंज इतना मैंने इसमें पानी डाल दिया है, इसको मिक्स करके, हमें नीचे लगनी नहीं देना है, यहाँ पे पांच मिनट हो गया है, और टोटल 25 मिनट लगा है इसमें, और मैं इसको एकदम अच्छे से वापस मैं घोट रही हूँ, और यह हमारा सबजी हो गया है, अब इसको हम साइड में रख देंगे, इसके बाद हम तड़का लगाना शुरू करेंगे, अब इसमें हमें तड़का लगाने के लिए, मैं यहाँ पे राई के तेल का इस्तिमाल कर रही हूँ, इस जगह पे आप घी का भी इस्तिमाल कर सकते हैं, लेकिन साग जो लसन डाल देंगे, और तेल मैंने धाई टेबल स्पून लिया है, तो एन हाफ टेबल स्पून लसन हमें इतना ही ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन ने करना है, इसके बाद हमें मिर्चा डाल देना है तीखा आपके उपर डिपेंड करता है, और हमारा ये अदरग भी डाल देना है इसी वक्त यहाँ पे आप देख सकते हैं, तड़का एकदम अच्छे सी हो गया है हमारा, इसी वक्त हम क्या करेंगे, हमारा प्याज जाल देंगे और प्याज को हम ब्राउन नहीं करेंगे, इस एकदम थोड़ा एकदम सौफ्ट करेंगे प्याज को और हरे सबजी में कोशिश ये करें कि मसाला ना एड़ करें, हरा सबजी सब हरे हरे चीजों से ज़्यादा टेस्टी लगता है आपने देखा इसमें लशन मैंने कम से कम थे तीन टेबल स्पून टोटल मैंने यूज किया है, लशन का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है, हरे सबजी ने हमें बस प्याजी इतना ही भुनना है, ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है, एक्तम सॉफ्ट हो गया है, अब इसके बाद हम हमारा टमाटर डाल देंगे इसमें, टमाटर को सॉफ्ट होने के लिए मैं थोड़ा सा ही नमक इसमें डाल रही हूं, तो कि मैं जब अपना स्पिन सम्हाल के ही हरी सब्जी में नमक डालना होता है, क्योंकि तेज होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहता है, आप थोड़ा करके डाल के टेस्ट करके आप वापस डाल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा डाल देंगे तो फिर वो बेकार हो जाएगा, तो कोशिश ये करें कि थ सब्जी हो हमारा साग जो है अब हम इसको डाल देंगे सरसोह का साग, अब इसको हमें अच्छे से मेक्स कर ले ला ये इस तरह से यहां पर अच्छे से मिक्स कर दिया है फ्लेम को हाई मीडियम पर ही रखा है मैंने अब यहां पे भी कडाई में भी हम मत्हनी से ही इसको मत्हेंगे कम से कम 10 मिनट तक हमें और पकाना है बीच-बीच में मत्ते रहना है अब हमें ढखने की कोई जरूरत नहीं है इस 10 मिनट का और टाइम है इसमें यहां पर आप देख सकते हैं हमारा सरसो का साग बनकर रेडी हो गया कितने अच्छे से घुटा है यह साग अब हम गैस को आफ कर देंगे अब चलो हम निकाल लेते हैं इसको सब्जी यहां पर मैंने निकाल लिया है सब्जी अगर मैं आपको यह तड़का नहीं देना है तो आपकी सब्जी रेडी है खाने के लिए लेकिन हम थोड़ा सा घी का तड़का दे रहे हैं फाइनल तड़का वन टीस्पून घी हम लेंगे यहां पर और यहां पर च्हकली हमारे पास लसन है वो डाल दिया है बहुत इसमें लसन काफी मात्र हमें यूज करते हैं क्योंकि लसन का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है अब इसको हम थोडा सा खलुका सब्राओं कर लेंगे बस हमें इतना ही ब्राओं करना है गयास को अफ संदे रहे हैं अब उपर से बस खाली इस तरह से हमें डॉल देना है हमारा सारसो का साग बनकर र आप देख सकते हैं, बहुत ही डिलिशियस बना है ये साग, सरसो का साग हमारा बहुत ही यम्मी बन कर रेडी हुआ है, अब इसके साथ आप मक्के की रोटी बना कर इंजॉय कर सकते हैं, नॉर्मल रोटी से भी अच्छा लगता है, लेकिन सबसे अच्छा ये मक्के की रोटी क साथ अच्छा लगता है, इस तरह से आप लोग भी बनाये, खाए और अपना experience मेरे साथ जरूर शेर करना, मेरा वीटियो अच्छा लगाओ तो मेरे वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कर देना, अब मैं आप लोगों को next recipe के साथ मिलती हूं, thank you, bye झाल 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 झाल